Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे Reliance Industries लिमिटेड के एनालिसिस करेंगे और देखेंगे नेक्स्ट मंडे को, अभी मंडे सेशन में किस तरीके से अपने इंपॉर्टेंट लेवल दिखाएगा, इसका प्राइस एक्शन पैटर्न कैसे रहने वाला है। फिलहाल one hour one hour time frame पे चार्ट लगा रखा है। अगर आप इसको देखेंगे तो आपको एक चीज़ नज़र आ रहा होगा, यहाँ से गिरा, यहाँ पे हॉल्ट लेने के बाद फिर से यहाँ पे गिरा और यहाँ पे हॉल्ट कर रहा है। लेकिन ये वाला लेवल कुछ, ये वाला लेवल इंपॉर्टेंट लेवल है, कोई ऐसा वैसा लेवल नहीं है, क्योंकि अगर पीछे जाके हम लोग देखेंगे तो इस लेवल के आसपास से मार्केट बहुत बार यहाँ पे ऊपर की ओर निकल चुका है। इन लेवल के आसपास से एक रैली आई थी, फिर यहाँ पे रैली आई और यहाँ पे रैली आई है, ठीक है। तो लगभग तीन चार बार यहाँ पे इन्हीं लेवल के आसपास से रैली आ चुकी है। किसी कंडीशन में अगर ये लेवल यहाँ पर ब्रेक होगा तो जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में यहाँ पे बात करके रखा था, 2200 का लेवल हमारे पास यहाँ पे नेक्स्ट सपोर्ट होने वाला है। और इस सपोर्ट से अगर अभी बाइंग हैपनिंग इसमें नहीं आता है तो बात मानिए इस सपोर्ट से हमें फास्ट बाइंग देखने को मिलेगी। हम लोग को बस ये ट्रेंड लाइन यहाँ पर ड्रॉ करके रखना है, जैसे ही यहाँ पर ब्रेक होगा हम लोग को पोजीशन बनाना है, क्योंकि स्टॉप लॉस हमारे पास बहुत ही छोटा होगा यहाँ पे और प्रॉफिट हमारे पास ये जो ट्रेंड लाइन है ये हमारे लिए प्रॉफिट होगा उस समय, राइट। अभी की हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो एक बार हम लोग वीकली टाइम फ्रेम पे चले जाते हैं दोस्तों, एंड उसके बाद थोड़ा सा देखते हैं वीकली टाइम फ्रेम पे जैसा हमने लास्ट टाइम यहाँ पे डिस्कस किया था वैसा ही हुआ है। तो जी हाँ, लास्ट टाइम हमने जैसे यहाँ पे डिस्कस किया था, ठीक है, कि अगर यहाँ पे जिस तरीके से फॉल्ट हुआ है तो मुझे लग रहा है यहाँ पे ये हॉल्ट करना चाहिए। एक वीक यहाँ पे रुका है, क्योंकि जितना यहाँ पे गिरने के बाद अगर यहाँ पे जो ट्राई हो रहा है, मतलब एक बार बायर्स को यहाँ पे पूरा ट्राई कर लेने देना चाहिए, ठीक है। या फिर ऐसा सोचिए कि सेलर्स बायर्स कोई नहीं है यहाँ पे, लेकिन लास्ट में जो यहाँ पे इसको लेके जाएगा वही यहाँ पे विन करने वाला है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे बायर्स और सेलर्स में फाइट नहीं हो रहा है या हो रहा है तो जो भी यहाँ पे फाइट विन करेगा उस ओर ये शेयर निकल जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छे कंडीशन में है। जिस तरीके से देखेंगे ये लेवल हमारे लिए एक सपोर्ट का लेवल हुआ करता है, तो यहाँ पे इस कैंडल का हाई अगर ब्रेक होता है नेक्स्ट वीक में तो एक हम लोग को रैली देखने को मिल सकती है, ठीक है। पहला रेजिस्टेंस तो इसका ये हाई होगा ये वाले कैंडल का, एंड जो यहाँ पे दूसरा रेजिस्टेंस अब हम लोग को देखने को मिलेगा वो लगभग लगभग 2440 के आसपास का देखने को मिलेगा, ठीक है। तो पहला रेजिस्टेंस जो अभी हमारे लिए फ़िलहाल के लिए है वो होगा यहाँ पे ट्वेंटी थ्री हंड्रेड नाइन्टी का, एंड जो दूसरा रेजिस्टेंस हमारे लिए होने वाला है वो twenty three hundred thirty forty के बीच में, sorry twenty four hundred thirty four के बीच में होने वाला है, राइट। तो यहाँ पे ये लेवल्स हो गए। और अभी अगर मान लेते हैं नेक्स्ट वीक में ये अपना लो जो है 2300, ठीक है, ये लगभग लगभग 2295 का लेवल अगर ब्रेक करता है नीचे की ओर तो यहाँ पे परफेक्ट इनसाइड कैंडल बना है। इतने हॉल्ट होने के बाद यहाँ पे जैसे रुका था उसी तरीके से रुका है, तो गिरेगा तो यहाँ से 100 रुपये यहाँ पे गिरता हुआ मुझे दिख रहा है, क्योंकि 2200 के आसपास से बाइंग हमें ये वाली हुई है, ठीक है। चूँकि यहाँ पे रुका है तो ये इतना गिर सकता है, उसके बाद यहाँ से फिर से तेज़ी से निकलने की यहाँ पे पॉसिबिलिटी बन सकती है। तो ये नेक्स्ट वीक का हो गया। डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं एक बार हम लोग। डेली टाइम फ्रेम पे हम लोग को क्या नज़र आ रहा है, ठीक है, डेली टाइम फ्रेम पे नज़र आ रहा है ये कैंडल जो बना था, ठीक है, थ्री थ्री को, और ये कैंडल बनाया सिक्स को, तो इस कैंडल का हाई जैसे ही ब्रेक करता है ऊपर क्यों निकल सकता है, नो, इसका जो लो है अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है, ठीक है, तो इसका लो इंटैक्ट है, मतलब जिन लोगों ने अभी यहाँ पे बाइंग करना स्टार्ट किया है उनका अभी लो इंटैक्ट है, ठीक है, उनका ये जो एसएल है वो इंटैक्ट है, तो ये वो लोग हो सकता है यहाँ पे इसको नीचे गिरने ना दें और जैसे ही ये अपने इन हाई को ब्रेक करेगा, ठीक है, क्योंकि इन कैंडल्स का हाई इसके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, जो कि है, एक बार इन कैंडल्स का हाई चेक कर लेते हैं। इन कैंडल्स का हाई है 2387, तो 2388 का लेवल अगर यहाँ पे ब्रेक होता है तो पहला टारगेट 2400 का हो जाएगा एंड दूसरा टारगेट जो हो जाएगा वो 2430 टू, हाँ, 2030 के बीच में हो जाएगा। और फिलहाल मंडे की बात करें तो जिस तरीके से यहाँ पे अभी चॉपीनेस हम लोग को दिख रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा किसी और भी मोमेंटम नहीं दिख रहा है, तो इस तरीके के मोमेंटम में अगर किसी को पोजीशन बनाना है तो उनको एसएल यहाँ पे रखना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन जब तक ये यहाँ पे ऊपर क्यों निकलता नहीं है या रेड कैंडल जो यहाँ पे बनाया है, ठीक है, एक बार ये देखिए ये इस तरीके से आके यहाँ पे इस तरीके से पोजीशन बनाने की कोशिश किया है। अगर ये इन कैंडल्स के हाई को ब्रेक करता है तो मंडे सेशन में ऊपर क्यों निकलता हुआ हम लोग को आराम से नज़र आ सकता है फ्लैट ओपनिंग के बाद। अगर यहाँ पे ज़्यादा गैप डाउन ओपन ओपनिंग होता है और ये लो लेवल ब्रेक करता है तो तेज़ी से नीचे की ओर चला जाएगा और गैप अप ओपन होगा तो यहाँ पे इन लेवल के आसपास ही हो सकता है थोड़ा सा हम लोग को एक फॉल देखने को मिले। फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे चलते हैं अभी। फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग इसको देखेंगे, ठीक है, तो हम लोग को क्या नज़र आएगा, यहाँ पे ये एक तरीके का चैनल पैटर्न बन गया है। कोई भी शेयर आप उठा के देख लीजिए, ठीक है, उसमें जो चैनल पैटर्न है बहुत ज़्यादा कॉमन पैटर्न है। हो सकता है कभी-कभी इस तरीके से पैटर्न मिले, हो सकता है कभी-कभी इस तरीके से, या फिर इस तरीके से नॉर्मल चैनल हम लोग को मिल जाए। तो यहाँ पे इसी तरीके का एक चैनल पैटर्न हम लोग को ब-, मिल चुका है। अभी इस चैनल पैटर्न में इस तरीके से वापस ऊपर की ओर जाने की कोशिश कर रहा है। अगर ये इस तरीके से ऊपर की ओर निकलता है और यहाँ पे देखेंगे चार पांच बार ऑलरेडी हिट कर चुका है, तो इसको ब्रेक करेगा तो तेज़ी से नीचे के ऊपर की ओर जाएगा और लगभग लगभग 2412 तक का हम लोग को ये टारगेट दिखाने की यहाँ पे कोशिश करेगा। तो यहाँ पे अगर ऊपर के लेवल्स की बात करेंगे तो जिस तरीके से हमने यहाँ पे पहले से लेवल यहाँ पे ड्रॉ करके रखे हैं, लेकिन ये लेवल थोड़ा सा 2389 का लेवल ब्रेक करने देंगे मंडे सेशन में। अगर इसको ब्रेक करके ऊपर की ओर जाता है तो हम लोग पहला टारगेट राउंड लेवल 24 का रखेंगे एंड जो सेकंड टारगेट है हमारे पास वो 2410 का हम लोग यहाँ पे रखने वाले हैं। नीचे की बात करेंगे दोस्तों तो नीचे अभी जिस तरीके का यहाँ पे ये पूरा का पूरा बेस है, ठीक है, ये पूरा का पूरा बेस है, तो ये बेस जब तक ब्रेक डाउन नहीं होता तब तक हम लोग कोई भी यहाँ पे नीचे की ओर बातें नहीं करेंगे। तो एक बार इसको ब्रेक डाउन होने देते हैं, उसके बाद हम लोग मतलब twenty two hundred ninety one, twenty two hundred ninety one का लेवल यहाँ पर ब्रेक डाउन होने देते हैं, तो हम लोग नीचे की ओर जो टारगेट देख सकते हैं twenty two hundred eighty, twenty two hundred seventy का टारगेट हम लोग नीचे की ओर आराम से देखने को मिल सकता है।
वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए होंगे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। हर वीक मैं यहाँ पे मंडे सेशन के लिए एंड पूरे वीक के लिए एनालाइज करके आपको शेयर देता हूँ। Thank you.